हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे वन प्लस डिवाइसेस के बारे में और आज हम बात करेंगे मैसेज फीचर्स के बारे में। देखिए, एक इम्पोर्टेंट बात मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो मैं वन प्लस का डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ उसमें हो सकता है थोड़े अलग फीचर हो, आप लोग के फ़ोन में हो सकता है थोड़े अलग फीचर हो, मतलब आप लोग के फ़ोन में ज़्यादा भी फीचर हो सकते हैं या फिर कम भी फीचर हो सकते हैं, मॉडल्स के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो जितने भी फीचर्स रहते हैं मैं आप लोग को यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जो कि हो सकता है इन फ्यूचर आप लोग को हेल्प करे मैसेज और इंटरेस्टिंग बनाने में, मतलब एडवांस लेवल का। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मैसेज ऐप को ओपन करेंगे। मैसेज ऐप ओपन करने के बाद हमें टू डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम इसकी सेटिंग्स में चले जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद फर्स्ट में हमें ऑप्शन मिलता है स्मार्ट मैसेजिंग का, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें स्मार्ट मैसेजिंग का फीचर देखने को मिलता है। ये काफ़ी लंबा फीचर है, मतलब इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स है। आप लोग अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग जानकारी ले पाएंगे कि भाई कि ये जो स्मार्ट मैसेजिंग का फीचर है किस टाइप से काम करता है। अगर आप लोग को इसको ऑन करना है तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं और स्मार्ट मैसेजिंग कार्ड को भी आप लोग यहाँ से ऑन कर सकते हैं। ओके, उसके बाद लिस्ट मैसेज एंड नोटिस ये आप लोग देख सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे अभी मेरे फ़ोन में नो मैसेज दिखा रहा है, बट नोटिस में पूरे मैसेज दिखा रहा है। तो ये आप लोग कर सकते हैं, आ, मतलब नोटिस वगैरह भी ऑन कर सकते हैं। अगर आप लोग उनको देख लेंगे तो वो मैसेज में आ जाएगा। ओके, उसके बाद मैसेज मैनेज नोटिफिकेशंस मिलता है हमें यहाँ पे, जिसमें आप लोग मैसेज की नोटिफिकेशंस को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से हम इसको अलाउ कर दिया, अगर हम चाहे तो लॉक स्क्रीन में नोटिफिकेशन शो कर सकते हैं, बैनर के तौर पे कर सकते हैं, बबल्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, बबल के तौर पे। बैच की बात करें तो नंबर द्वारा करना है, डॉट द्वारा करना है, do not show करना है, ये भी कर सकते हैं। चाहे तो हम यहाँ पे नोटिफिकेशन डिटेल को हाइड कर सकते हैं लॉक स्क्रीन में। ओके, ये भी बेटर है। उसके बाद मैसेज का नोटिफिकेशन यहाँ से ऑन कर सकते हैं, नोटिफिकेशन में आएगा, स्टेटस बार में आएगा, बैनर लॉक, सभी का सभी कैटेगरी से आप लोग यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। ओके, देख सकते हैं यहाँ पे, मतलब इस पर हमने क्लिक किया तो डिस्प्ले टू स्टेटस बार हो गया, रिंगटोन कैसा होना, वाइब्रेट होना चाहिए कि नहीं, ये सब चीज़ें, मतलब नोटिफिकेशन से रिलेटेड तो यार फीचर लगभग सभी मिल जाते हैं। उसके बाद एडवांस पे क्लिक करेंगे हम, तो एडवांस पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद डिलीवरी रिपोर्ट्स हो गया, ये सब चीज़ें, ऑटो डाउनलोड एमएमएस हो गया, रोमिंग में ऑटो डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। उसके बाद फ्लैश मैसेज ऑन कर सकते हैं, अलाउ फ्लैश मैसेज, ये काफ़ी कमाल का फीचर है। इसमें बेसिकली होता क्या है कि आप लोग फ्लैश लाइट को यूज़ कर सकते हैं नोटिफिकेशंस के तौर पे, तो ये फीचर भी ऑन कर सकते हैं। उसके बाद इमरजेंसी अलर्ट सेटिंग मिलता है, अलर्ट की हिस्ट्री मिलता है और ये सर्विस सेंटर का नंबर वगैरह देखने को मिलता है। तो फीचर्स काफ़ी कमाल के हैं, काफ़ी सारे फीचर्स हमें यहाँ पे मैसेज में देखने को मिल जाते हैं। एंड टॉपिक जो है कवर हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.